जिन्दगी में कुछ रास्ते आपको खुछ से दूर ले जाते हैं और कुछ रास्ते खरीब ये सफ़र कुछ ऐसा ही है आज हम जहां जा रहे हैं ये शहर की भीड़बार से दूर है यहां जाने का मकसद सिर्फ घूमना नहीं मकसद है कुछ ऐसा करने का जो मुझे अपने बच्पन में वापस ले जाए वापस ले जाए उस वक्त में जब मुझे गाणियों का शोर नहीं टॉंस नदी की आवाज सुनाई देगी त्यूनी उत्राखंड के नदन साइड में टॉंस नदी के टट पर स्थित एक छोटा सा कजबा यहां की खूपसूर्ती एक फ्रेम में काप्चर नहीं करी जा सकती इसे मासुदेफता की नगरी भी कहा जाता है उत्राखंड और हिमाचल प्रदेश के लोगों में मासुदेफता की माननेता उनके आस्था और विश्वास का प्रतीक है बैने लोगों को कई बार कहते सुनाए हमारे बच्पन में हर सवाल का जवाब छुपा होता है त्यूनी मेरे बच्पन का हिस्सा है और आज मेरे हर सवाल का जवाब यहाँ है अक्सद है बच्पन में वापिस जाने का कुछ ऐसा करने का जो मैं यहाँ उस वक्त में ही कर पाए तो आज हम वही करने आए कि उन्ही ने आज मुझे मौका दिया अपने आप के करीब आने का अपने बच्पन में वापिस जाने का हमारा बच्पन एक घाटी जैसा होता है उसकी खूपसूरती और घहराई का पता वहाँ जाकर ही समझाता है बेफिक्रमन हर पल को जीने का एसास दोस्तों का साथ अपनों का ख्याल और जिन्दगी का थेराब बच्पन से अच्छा कोई नहीं समझा सकता मेरे बच्पन की घाटी का एक सुन्दर सा फूल है कि हूँ इसको संभाल कर आगे बढ़ना है अगला फूल जो ढूंगना है आगे जो जो आगे अच्छा का एक सुन्दर साथ जााए